हिंदी हैं हम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हमारा आज का विषय है हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में दोस्तों आज हम पढ़ेंगे प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएँ। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का जो समय है दोस्तों वो है 1500 ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व। दोस्तों अगर हिंदी भाषा की बात की जाए तो हिंदी भारतीय आर्य भाषा की एक भाषा है और इसका जो प्राचीनतम रूप है वो संस्कृत है। या हम यूँ भी कह सकते हैं कि हिंदी का जो आविर्भाव हुआ या हिंदी भाषा की जो जननी है वो संस्कृत है और यही संस्कृत प्राचीन भारतीय आर्य भाषा के नाम से जानी जाती है। और बाद में यही संस्कृत क्या है, दो भागों में बंट गई, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत में। तो सबसे पहले हम देखेंगे वैदिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत का जो काल है वो 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक का माना जाता है। तो वैदिक संस्कृत में क्या था और लौकिक संस्कृत में क्या था? लौकिक संस्कृत 1000 ईस्वी से 1500 ईस्वी तक की है। वैदिक संस्कृत जो है वेदों की भाषा है, इसमें वेदों की रचना की गई है, जबकि लौकिक संस्कृत में किस की रचना की गई है? पुराणों की रचना की गई। ये दो अंतर हैं इसमें, देखिए। एक पहला अंतर ये है कि ये वैदिक संस्कृत पहली भाषा है, लौकिक संस्कृत उसके बाद की भाषा है। दूसरा है इसमें कि जो वैदिक संस्कृत है उसमें वेदों की रचना हुई है, जबकि लौकिक संस्कृत में पुराणों की रचना हुई है। तीसरा है वैदिक संस्कृत जो है उसका सीमित दायरा था, ये विशिष्ट वर्ग के लोगों की भाषा थी, इसलिए बहुत कम लोगों तक ये सीमित थी, जबकि लौकिक संस्कृत जन सामान्य की भाषा थी, इसके लिए इसलिए इसका दायरा जो था वो विस्तृत था। आइए अब हम विस्तारपूर्वक देखते हैं कि वैदिक संस्कृत है क्या और लौकिक संस्कृत क्या है। सबसे पहले देखते हैं वैदिक संस्कृत। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का सबसे पुराना रूप वैदिक साहित्य में प्राप्त होता है, अतः विश्व की सबसे प्राचीन भाषा वैदिक संस्कृत है। इसे छांदस नाम से भी जाना जाता है। वेदों की रचना इसी भाषा में होने के कारण इसे वैदिक संस्कृत कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसे क्या कहा जाता है? छांदस भी कहा जाता है। छांदस इसको इसलिए कहा जाता है जैसे कि हमने पहले कह दिया कि वेदों की रचना इसमें हुई है और जो वेद की जो ऋचाएं थी वो छंदों में लिखी गई हैं और ऋचाओं का छंदों में लिखा होने के कारण ही इसे क्या कहा गया है? छांदस कहा गया है। फिर आता है कि वैदिक संस्कृत के कितने विभाग हैं, तो इसके तीन विभाग हैं दोस्तों। जो सबसे पहला विभाग है उसको कहते हैं संहिता। संहिता का मतलब वेद। तो इसमें कितने वेद हैं? चार वेद। कौन कौन से? सबसे पहले आता है इसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। ये चार वेद इसके अंतर्गत आते हैं दोस्तों। दूसरा जो विभाग है वो है ब्राह्मण। ब्राह्मण ग्रंथ में क्या है? कर्मकांड की व्याख्या की गई है। और तीसरा उपनिषद। उपनिषद में जो चीज़ है दोस्तों वो ब्राह्मण ग्रंथों का ही जो आखिरी भाग है, जो आखिरी हिस्सा है, या यूं कहें कि जो निचोड़ है उसका उसका वर्णन इसमें देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं लौकिक संस्कृत की। तो लौकिक संस्कृत प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का वह रूप है जो वैदिक संस्कृत की तरह कठिन न होकर सरल और तत्कालीन सामान्य जन की भाषा है। इसे क्लासिकल भाषा भी कहा जाता है।
पाणिनि ने अष्टाध्यायी में इसका उल्लेख किया है। रामायण, महाभारत, पुराण आदि की रचना लौकिक संस्कृत में ही हुई है। अश्वघोष, कालिदास, भास आदि की रचनाएं भी लौकिक संस्कृत में ही मिलती हैं। तो ये है लौकिक संस्कृत दोस्तों। लौकिक संस्कृत का उल्लेख किसने किया है? पाणिनि ने अपने अष्टाध्यायी में किया है। और लौकिक संस्कृत बहुत सिंपल है इसको कि वो भाषा जो जन सामान्य की भाषा थी, जो वैदिक संस्कृत की जैसी कठिन नहीं थी बल्कि सरलता थी जिसमें, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको ग्रहण कर सकते थे। और हम आधुनिक समय में भी देखते हैं कि जो महाभारत और जो ये पुराण हैं, जो आज भी हम सीरियल्स वगैरह टीवी में देखते हैं, तो इसमें जो भाषा है वो किस तरीके की भाषा रखी गई, बहुत ही सरल और सहज भाषा रखी गई जो जन सामान्य को समझने में जिसमें दिक्कत का सामना न करना पड़े। तो ये हो गया आपका लौकिक संस्कृत। तो आई होप कि आप लोगों ने वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत को अच्छे से समझ लिया होगा कि इसमें क्या अंतर हैं और क्या-क्या इसमें किस तरीके की इसमें रचनाएं रची गई हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं की। तो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं का जो काल है दोस्तों वो है 500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक। और इस काल की जो भाषाएं हैं उनको तीन भागों में बांटा गया है, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पाली को। तो पाली को प्रथम प्राकृत के रूप में भी जाना जाता है। प्रथम प्राकृत से क्या अभिप्राय है दोस्तों? जो एक विद्वान हुए हैं वाक्पतिराज, उन्होंने कहा है कि जो प्राकृत है वही सब भाषाओं का मूल है, कि सभी भाषाएं किससे निकली है, प्राकृत से ही निकली है, इसलिए इसको कहा जाता है प्रथम प्राकृत, कि ये प्राकृत का पहला चरण है, इसलिए इसको प्रथम प्राकृत के नाम से भी जाना जाता है। चलिए इसका थोड़ा सा सामान्य परिचय पढ़ लेते हैं। संस्कृति, संस्कृतकालीन बोलचाल की भाषा विकसित होते होते 500 ईस्वी पूर्व के बाद काफ़ी बदल गई, जिसे पाली की संज्ञा दी गई। देखिए, जब लौकिक संस्कृत धीरे धीरे बदलती चली गई तो वो किस रूप में आ गई, वो पाली में आ गई, ठीक है, और उसको नाम क्या दे दिया गया, पाली दे दिया गया। इसका समय 500 ईस्वी पूर्व से पहली ईस्वी तक का है। जो 500 ईस्वी तक क्या था, आपकी प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं थी, लेकिन वहां से लेकर के पहली ईस्वी तक का जो काल आया उस वक्त जो भाषा बोली गई उसको नाम दिया गया पाली का, ठीक है। पाली में ही बौद्ध साहित्य की रचना हुई है। जो पूरा का पूरा बौद्ध साहित्य है वो किस में लिखा गया है, पाली भाषा में लिखा गया है। बौद्ध ग्रंथों में पाली का जो रूप मिलता है वह बोलचाल की ही भाषा का शिष्ट और मानक रूप था। तो क्लियर है दोस्तों कि यह है पाली भाषा का थोड़ा सा सामान्य परिचय। आइए अब देखते हैं पाली भाषा के अध्ययन के प्रमुख स्रोत कि कौन-कौन से वो स्रोत हैं जहां से हम पाली भाषा के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो पाली भाषा के अध्ययन के लिए जो तीन प्रमुख स्रोत हैं दोस्तों, वो सबसे पहले हैं त्रिपिटक ग्रंथ, दूसरा है व्याकरण ग्रंथ और तीसरा है अशोक के शिलालेख। इन तीनों स्रोतों से पाली भाषा की जानकारी हासिल की जा सकती है। तो चलो इनको सिलसिलेवार तरीके से देखते हैं। सबसे पहले त्रिपिटक ग्रंथों को। त्रिपिटक ग्रंथों में जो सबसे प्रमुख हैं तीन ही हैं ये, सुतपिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। सुतपिटक में क्या है, जो भगवान बुद्ध हैं उनकी जो उपदेश हैं, जो भगवान बुद्ध ने उनके उपदेशों को सरल और सहज भाषा में समझाया, तो उनके उपदेशों को, उपदेशों का एक तरीके से क्या है इसमें सुतपिटक में संकलन है। ठीक है, बुद्ध के जो उन्होंने साधारण भाषा में उपदेश दिए थे उनका ये संकलन है सुतपिटक। विनय पिटक में संघ संचालन के कुछ नियम, विनय पिटक में संघ संचालन के नियमों का संकलन है। देखिए विनय से अर्थ होता है आग्रह। मान लीजिए एक तरीके से आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि जो भगवान बुद्ध हैं वो अपने शिष्यों से आग्रह कर रहे हैं एक तरीके से कि संघ का संचालन कैसे करना है, क्या इसके नियम हैं, क्या क्या इसकी शिक्षाएं हैं, क्या क्या इसकी कार्यप्रणाली रहने वाली है। तो ये जो कुछ नियम जो निर्धारित कर रहे हैं, आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं कि ऐसे इनको याद किया जा सकता है कि संघ संचालन के नियम हैं विनय पिटक में। ठीक है, तीसरा है अभिधम्म पिटक। धम्म से अभिप्राय है धार्मिक, तो अभिधम्म पिटक में क्या किस चीज़ का वर्णन किया गया है, धार्मिक उपदेशों का। तो धार्मिक उपदेश भगवान बुद्ध ने दिए, उनका क्या किया गया है इसमें विश्लेषण किया गया है एक तरीके से, किसमें, अभिधम्म पिटक में। तो यहाँ से भी हमें जानकारी मिल सकती है किसकी, पाली भाषा की। आइए अब हम देखते हैं कि दूसरा जो प्रमुख स्रोत है वो क्या है, वो है व्याकरण ग्रंथ। तो व्याकरण ग्रंथ तीन व्याकरणों के माने जाते हैं। कौन-कौन से वो तीन व्याकरण हैं देखते हैं। सबसे पहला है महाकच्चायन का कच्चायन व्याकरण, दूसरा है मोगलान का मोगलान व्याकरण, अग्गवंश का सद्यनीति। देखिए जो तीन हैं तीनों ही बहुत सिंपल हैं, साधारण से हैं। उन्होंने अपने नाम के आधार पर ही क्या किया है, व्याकरणों की रचना की है, व्याकरण ग्रंथों की। ठीक है, तो महाकच्चायन ने कच्चायन लिख दिया, ठीक है, मोगलान ने मोगलान, लेकिन जो तीसरा है अग्गवंश, अग्गवंश जो लेखक हैं इन्होंने सद्यनीति नामक अपना व्याकरण ग्रंथ लिखा है। तो इसको आपको याद करना है कि ये जो तीन विद्वान हैं इन्होंने तीन व्याकरण लिखे और इन्हीं व्याकरणों से हमें क्या है, पाली भाषा की जानकारी हासिल होती है। जो तीसरा है दोस्तों वो है अशोक के शिलालेख। यहाँ से भी हमें क्या मिलती है, जानकारी पाली भाषा की मिलती है, क्योंकि अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था और बौद्ध धर्म की भाषा क्या थी, पाली थी, इसलिए अशोक के शिलालेखों में हमें पाली भाषा का वर्णन मिलता है या पाली भाषा का जिक्र मिलता है। तो ये हो गया पाली भाषा के अध्ययन के प्रमुख स्रोत। आइए अब देखते हैं पाली भाषा का नामकरण, भाषा प्रदेश व वर्ण व्यवस्था। दोस्तों पाली भाषा के नामकरण के विषय में अलग-अलग विद्वानों ने अपने अलग-अलग मत दिए हैं। कुछ विद्वानों का मानना यह है कि पाली जो है वो पल्ली से निकली है। पल्ली मतलब गांव से, पल्ली का मतलब होता है ग्राम, ग्राम, ग्राम का मतलब गांव, गांव से निकली हुई भाषा है। गांव की जो भाषा थी वही भाषा क्या है, पाली भाषा है। कुछ कहते हैं कि ये पाटलिपुत्र एक जगह का नाम है, पाटलिपुत्र, जिसे पटना के नाम से जाना जाता है आज के समय में। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये यहाँ की भाषा है।
इसलिए इसका नाम पाटली से पाली रख दिया। ठीक है, अगले जो विद्वान जो ये मानते हैं कि प्राकृत ही सब भाषाओं का मूल है, कि सभी भाषाओं का जो विकास प्राकृत से हुआ है, वो लोग मानते हैं कि जो पाली है वो प्राकृत का तद्भव रूप है। तद्भव का मतलब होता है तद और प्लस दो शब्दों के योग से बना ये तद हुआ उससे और भव हुआ विकसित, मतलब कि प्राकृत से जो भाषा विकसित हुई वही क्या है, पाली है। तो कुछ विद्वानों का मत ऐसा भी है, लेकिन कुछ अन्य विद्वानों का मत यह है कि जो पालन करने वाली भाषा है वही पाली है। मतलब बौद्ध भिक्षुओं की जो भाषा है, बौद्ध भिक्षु जिस भाषा में अपने धर्म ग्रंथों या धार्मिक उपदेशों का जो प्रसार प्रचार करते थे, वो जो भाषा का प्रयोग करते थे वो एक तरीके से उनका क्या करती थी, पालन करती थी, इसलिए इसे पालने वाली भाषा या पालन करने वाली भाषा कहा जाता है। और यहीं से इसका नामकरण, बहुत सारे विद्वान मानते हैं कि इसका नामकरण यहीं से हुआ है। तो ये हो गया पाली भाषा का नामकरण। अब हम देखते हैं पाली भाषा का भाषा प्रदेश। तो भाषा प्रदेश के संबंध में भी नामकरण की ही भांति क्या है, अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग इसमें मत दी हैं। कुछ विद्वानों का मत है कि ये कौशल की भाषा है, कुछ विद्वानों का मत है कि ये कलिंग की भाषा है, कुछ कहते हैं कि ये मगध की, कुछ उज्जैनी की मानते हैं। लेकिन जो सर्वसम्मति से जो सब विद्वानों ने स्वीकार किया वो है मध्य प्रदेश। तो इसका क्या होगा, इसका आंसर कि ये मध्य प्रदेश की ही इसका भाषा प्रदेश है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं इसकी वर्ण व्यवस्था की। वर्ण व्यवस्था पाली की कैसी थी। पाली भाषा में दोस्तों ग्यारह स्वर, सॉरी दस स्वर और तैंतीस इसमें व्यंजन थे। तो कुल मिला के ये कितने हुए, तैंतालीस। तो ये आप देख लीजिएगा कि ये कौन कौन से हैं, दस स्वर और तैंतीस व्यंजन। आइए अब देखते हैं पाली की विशेषताएं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये विशेषताएं। कई बार आपको क्या होता है कि इस तरीके से जब से ये एनटीए एग्ज़ाम को कंडक्ट करवा रहा है, उसके बाद इस तरीके से आपको चार पांच <clears throat> चार पांच वाक्य या चार पांच आपको बिंदु दिए होंगे, उनमें से आपको देखना है कि कौन सा इसमें सही है और कौन सा गलत है। तो मान लीजिए आपको दिया है कि पाली में दो लिंग और दो वचनों का प्रयोग मिलता है, ठीक है, या आपको ऐसे दिया गया कि पाली में सौ के स्थान सौ के स्थान पर शौ का प्रयोग होता है। इनमें से आपने छांटना है कि कौन सा उचित है कौन सा अनुचित है। तो इस तरीके से भी कई बार प्रश्न पूछ लिया जाते हैं, तो आप इनको ध्यान से देख लीजिएगा। तो पाली की जो सबसे पहली विशेषता है, देखो देखिए दोस्तों, वो है पाली में तीन लिंग और दो वचनों का प्रयोग मिलता है। तीन लिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, तीनों लिंगों का इसमें वर्णन मिलता है, जबकि इसमें वचन दो ही हैं। कौन कौन से, एक वचन और बहुवचन, और द्विवचन का इसमें अभाव है। दूसरी इसमें विशेषता है दोस्तों, ऐ और ओ की जगह ओ का प्रयोग होने लगा। ठीक है, इसमें ऐ और ओ को कोई जगह नहीं थी, औ को कोई जगह नहीं थी, उनकी जगह इन्होंने क्या लगा दिया, ओ को अपनाया है। जैसे गौरा का गोरा, कौशल का कौशल। ठीक है, शौ के स्थान पर सौ का प्रयोग, ठीक है, ये श भी इनकी <clears throat> वर्णमाला में <clears throat> नहीं था, तो वहाँ पर ये सौ का ही प्रयोग करते थे। जैसे कौशल से कौशल, कौशल देखिए ऊपर हमने पहले ही बोला ओ नहीं है तो यहाँ पर ओ लग गया। र, री और रेफ का अभाव, तो पाली भाषा की जो अगली विशेषता है इसमें री और रेफ, रेफ होता है जो जो र वर्णों के ऊपर लगता है, जैसे कर्म, धर्म, गर्भ इत्यादि, इस तरीके के जो शब्द हैं इसके ऊपर जो र लगता है उसे कहते हैं रेफ। तो रेफ का भी इस भाषा में क्या था, अभाव था। और इसमें द्वितीयकरण, व्यंजनों का द्वितीयकरण हो जाता था। देखिए कैसे, जैसे हमने यहाँ पर धर्म लिखा है तो धर्म के ऊपर जो र लगा है उसको हटा के हमने म को जोड़ दिया एक्स्ट्रा इसमें, तो इसके दो हो गए। द्वितीयकरण से मतलब कि दो हो जाना, तो म क्या हो गया, उसके दो हो गए, ठीक है। तो इसका धर्म से क्या बन गया, धम बन गया। तो ये है इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता। अगली जो विशेषता है दोस्तों कि जो पाली भाषा है वो विसर्ग मुक्त व हलंत रहित भाषा है। इसमें विसर्गों का भी अभाव है और हलंत का भी इसमें अभाव है। क्ष के स्थान पर ख का और छ का प्रयोग होने लगा। जैसे कुछ लोग शिक्षा, तो यहाँ परक्षा है तो उसकी जगह शिक्षा, देखिए श ऑलरेडी नहीं है इसमें तो वहाँ पर स लगा दिया, ई की मात्रा वैसी रहेगी, औरक्षा,क्षा की जगह यहाँ पर आ गया छा, जिससे बन गया ये शिक्षा। जैसे पक्षी, पक्षी। तो ये भी पाली की एक विशेषता मानी जाती है। अगली जो विशेषता है इसमें महाप्राण व्यंजनों के स्थान पर ह का इसमें प्रयोग किया जाता है। तो महाप्राण जो व्यंजन है उसके स्थान पर क्या होता है, ह का प्रयोग होता है। ये भी पाली भाषा की एक महत्वपूर्ण विशेषता है। जैसे इसका उदाहरण देखिए, जैसे अगर गाथा है तो थ क्या है, वो महाप्राण है, लेकिन उसकी जगह इन्होंने क्या कर दिया, हा का प्रयोग किया है। जैसे गाथा का हो जाएगा फिर गाहा। तभी हम देखते हैं कि एक रचना है जिसे गाहा सतसई के नाम से भी जाना जाता है। जैसे गाथा सप्तशती के नाम से जो है वो गाहा सप्तशती सतसई के नाम से फिर बाद में बन गए थे। तो दोस्तों ये थी पाली भाषा की विशेषताएं। आज के वीडियो में फ़िलहाल हम यहीं तक देखेंगे। अगली वीडियो में हम फिर देखेंगे आधुनिक भारतीय भारतीय आर्य भाषाएं, और आज जो हमारी छूट गई है प्राकृत और अपभ्रंश भाषाओं को भी हम आने वाली वीडियो में देखेंगे। तो आप लोग हमारे साथ बने रहे, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।